वीडियो में हमने पढ़ा था वैद्युत आवेश के बारे में, वैद्युत आवेश क्या होता है, कैसे उत्पन्न होता है और वैद्युत आवेश कितने प्रकार का होता है, उसके मात्रक वगैरह वगैरह। आज हम जानेंगे वैद्युत आवेश के गुण, वैद्युत आवेश के गुण क्या-क्या होते हैं। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। आज हम जानेंगे वैद्युत आवेश के गुण, properties of electric charge, properties, properties of electric charge, charge. तो इसका गुण नंबर पहला है दोस्तों, जैसा कि हमें पता है कि वैद्युत आवेश एक अदिश राशि है, तो इसलिए इसे अदिश राशियों की तरह जोड़ा और घटाया जा सकता है। जैसे मान लीजिए किसी वस्तु, कोई वस्तु है, हमने किसी वस्तु को Q1 चार्ज दिया, Q2 चार्ज दिया, माइनस Q3 चार्ज दिया और Q4 चार्ज दिया, प्लस का भी दे रखा है, माइनस का भी दे रखा है। तो इस वस्तु पर कुल आवेश, जो नेट आवेश होगा, वो इस जितना भी आवेश हमने दिया है, तो इस वस्तु पर जितना भी नेट आवेश होगा, तो जितना भी आवेश हमने दिया है उसके बीजगणितीय योग के बराबर होगा। तो अगर हम इस वस्तु पर कुल आवेश निकालते हैं तो वो क्या होगा, नेट आवेश, नेट आवेश बराबर हो जाएगा इनके बीजगणितीय योग के बराबर। नेट आवेश मान लिया Q बराबर कितना हो जाएगा, Q1 plus Q2 plus minus Q3 plus Q4। इसी तरह से अगर और भी आवेश हमने दे रखा है तो डॉट डॉट डॉट। दोस्तों कहने का मतलब ये है कि वैद्युत आवेश एक अदिश राशि है और अदिश राशि है तो इसको अदिश राशि के समान जोड़ा और घटाया जा सकता है। ये पहला इसका जो है गुण है, ये आप लिख लीजिएगा, ठीक है। वैद्युत आवेश का दूसरा गुण है कि वैद्युत आवेश को न तो उत्पन्न किया जा सकता है न ही नष्ट किया जा सकता है। बस क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह को ट्रांसफर किया जा सकता है, समझ गए। तो इसे आवेश संरक्षण का सिद्धांत भी कहते हैं, इसे आवेश संरक्षण, संरक्षण का सिद्धांत भी कहा जाता है। क्या होता है, आवेश को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है, केवल आवेश को एक वस्तु से दूसरी वस्तु में स्थानांतरित किया जा सकता है। अब मान लो दो वस्तु थी, दो वस्तु हैं, उदाहरण के लिए मैंने मान लिया इस पर Q आवेश था, Q1 आवेश था, दूसरी वस्तु पर Q2 आवेश था। जब हमने इन दोनों का घर्षण कराया जब हमने इनका घर्षण कराया तो घर्षण के बाद इस पर आवेश हो गया क्यू वन डैश, या तो घटा बढ़ा होगा, क्योंकि जैसा कि हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था, क्योंकि जब भी दो वस्तुओं का घर्षण होता है तो इलेक्ट्रॉन इधर उधर हो जाते हैं, किसी पे पॉजिटिव किसी पे नेगेटिव चार्ज आ जाता है। ठीक है, तो मान लिया घर्षण के बाद इस पे तो आ गया क्यू वन डैश चार्ज, इस पे आ गया क्यू टू डैश चार्ज। तो अगर हम इनकी नपत तोल करेंगे तो पहले वाले वस्तु का, पहले जो इन दोनों का नेट आवेश था क्यू वन क्यू टू बराबर इन दोनों वस्तुओं के नेट आवेश के बराबर होगा। तो इससे क्लियर होता है कि ना तो आवेश को उत्पन्न किया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है, बस एक वस्तु से दूसरी वस्तु में ट्रांसफर किया जा सकता है। तो ये दूसरा था आवेश संरक्षण का सिद्धांत। दूसरा गुण वैद्युत आवेश का, वैद्युत आवेश का तीसरा गुण ये है दोस्तों कि मान लिया ये दो वस्तुएं हैं एक तरह की, एक ही मटेरियल की बनी हुई, इन दोनों को हमने थोड़ी देर के लिए स्पर्श कराया और फिर अलग कर लिया, और फिर क्या करा और तार द्वारा बाद में जोड़ देते हैं, तो जितना भी आवेश था वो दोनों वस्तुओं में बराबर बराबर बढ़ जाता है, दोनों वस्तुओं का नेट आवेश। मतलब आप ऐसे समझिए, जब दो समान प्रकार की वस्तुओं को कुछ क्षण के लिए स्पर्श कराकर अलग कर लिया जाता है और बाद में किसी तार द्वारा उन्हें जोड़ दिया जाता है तो वस्तुओं का नेट आवेश बराबर बराबर बढ़ जाता है, दोनों का टोटल दोनों जो है समान आवेशित हो जाती हैं। अब मान लिया एक वस्तु है हमारी, मान लिया एक वस्तु पे हमारा क्यू वन चार्ज था, दूसरी वस्तु पे हमारा क्यू टू चार्ज था, ठीक है। इन दोनों को हमने घर्षण कराया, दोनों को टच करा दिया, बाद में इस पे चार्ज हो गया हमारा, मान लिया इस वस्तु पे हमारा चार्ज हो गया क्यू वन डैश और इस पे चार्ज हो गया हमारा, और इस वाली वस्तु पे हो गया हमारा क्यू टू डैश। अब बाद में क्या करा हमने, एक तार द्वारा इनको जोड़ दिया, तार द्वारा जोड़ दिया। जब इस वस्तु का हम चेक करेंगे क्यू वन डैश वो किसके बराबर होगा, इन दोनों के नेट आवेश के आधे के बराबर हो जाएगा। इसी तरह से जब हम क्यू टू को चेक करेंगे तो ये हो जाएगा Q one plus Q two upon two, मतलब आवेश बराबर बराबर बढ़ जाता है। जब दो वस्तुओं को हमने टच कराया, थोड़ी देर के लिए घर्षण कराया और फिर तार द्वारा जोड़ दिया, तो जितना भी दोनों वस्तुओं का कुल आवेश होगा वो बराबर बराबर दोनों में बढ़ जाएगा, जैसे कभी बैटरी जोड़ते हैं हम। तो दोस्तों ये थे वैद्युत आवेश के गुण। अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे मूल आवेश क्या होता है, आवेश का क्वांटीकरण सिद्धांत क्या होता है और कूलाम का नियम क्या होता है। तो इसी तरह की physics की मज़ेदार वीडियो के लिए, शानदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को देखते रहिए। मैं था शमीम अहमद सैफ़ी, आप देख रहे थे physics की क्लास शमीम सर की। जय हिंद, जय भारत।